नमस्कार साथियों, जैसा कि आप सभी लोग देख रहे होंगे कि हम लोग upsc और आपके state PCS prelims को ध्यान में रखते हुए ये सभी आपकी क्लासें ली जा रही हैं। और इसमें सबसे पहले हम लोगों ने प्राचीन भारत का इतिहास कवर किया था और अब हम लोग मध्यकालीन भारत का इतिहास देख रहे हैं। तो इसमें आपने देखा होगा कि लास्ट क्लास में हम लोगों ने मुगलों के बारे में बात की थी और आप लोगों ने अगर अपनी परीक्षाओं के पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखे होंगे तो आप सभी को मालूम भी होगा कि इतिहास से आपकी परीक्षाओं में अच्छी खासी संख्या में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और इसके लिए एक सेपरेट प्लेलिस्ट सूची बना दी गई है UPSC and state PCS prelims special classes के नाम से। इसमें आपका प्रीलिम्स का पूरा सिलेबस आपका कवर करवाया जाएगा, तो वहाँ जाकर आप लोग देखते रहिएगा। आज हम लोग मराठा साम्राज्य एवं शिवाजी के बारे में बात करेंगे। इसमें आप देखेंगे कि हम लोग भोंसले का वंश का उदय किस तरह से हुआ उस पर बात करेंगे, शिवाजी के बारे में जानेंगे, शिवाजी का प्रशासन देखेंगे, शिवाजी के उत्तराधिकारियों को देखेंगे, पेशवाओं के अंतर्गत मराठाओं को देखेंगे और पेशवाओं के अंतर्गत मराठा प्रशासन किस तरह से रहा है उस पर भी बात करेंगे। और याद रखिए, इनसे भी आपकी परीक्षा में क्वेश्चंस इस टॉपिक से पूछे जाएंगे। और मैं आप लोगों से हर बार बोलता हूं कि जब भी आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी करते हैं तो चार से पाँच साल पुराने क्वेश्चंस पेपर उठ के उठा के देख लिया करिएगा, उसका सिलेबस आपके पास होना चाहिए। और इससे क्या रहता है कि आपको मालूम चल जाता है कि कौन सा टॉपिक महत्वपूर्ण है, कहाँ से क्वेश्चंस बार बार पूछे जा रहे हैं। औरंगजेब के समय में जब मुगल साम्राज्य का गौरव अपने चरमोत्कर्ष पर था तो शिवाजी तो शिवाजी के नेतृत्व में मराठों के उत्थान ने उसे गहरा आघात पहुंचाया। औरंगजेब को अपने शासन के अंतिम 25 वर्ष दक्कन में मराठों के साथ भीषण संघर्ष में बिताने पड़े। और अच्छी भली आप देख देख सकते हैं कि औरंगजेब और मराठों में संघर्ष हुआ और मराठों ने अच्छी टक्कर भी दी। मराठों के विरुद्ध चलने वाला यह दीर्घ संघर्ष और अंततः मुगल साम्राज्य के पतन का कारण सिद्ध हुआ। यानी कि दोनों के बीच जो संघर्ष चल रहा था ये मुगल साम्राज्य के पतन का कारण भी बना। पानीपत के तृतीय युद्ध में अपनी पराजय के पहले तक मराठे दुर्जेय बने रहे। और आप देखें मराठा महान मुगलों और ब्रिटिश सत्ता के भारत में उदय के बीच सेती सेतु के रूप में उदित हुए। और सत्रहवीं सदी के उत्तरार्ध में मराठों के उत्थान के कारणों पर विद्वानों ने अनेक व्याख्याएं दी हैं। एक अगर हम लोग ग्रांट डफ ने की बात माने तो इन्होंने कहा है कि मराठों का उदय आकस्मिक अग्निकांड की भांति हुआ, परंतु इतिहासकारों ने मराठा इतिहास को उस क्षेत्र की भौगोलिक परिस्थितियों, औरंगजेब की हिंदू विरोधी नीतियों और उनके परिणाम स्वरूप हिंदू जागरण, भक्ति आंदोलन, मराठा संतों का धार्मिक आंदोलन और जिसे मराठों के गौरव को जगाने के साथ घृणित जाति प्रथा पर भी वार किया और सर्वोपरि शिवाजी के चमत्कारी व्यक्तित्व के परिप्रेक्ष्य में देखा गया। और आप सभी जानते हैं कि देखिए औरंगजेब की जो कट्टरपंथी सोच रही है और आप देखिए हिंदुओं के साथ या और धर्म के साथ जो उसने भेदभाव किया, जो अत्याचार किया, उसका आज देख, आज भी देखिए कि हमारे देश में विवाद बना हुआ है। मंदिर मस्जिद आप लोग विवाद देखते रहते हैं ना, कई विद्वान कहते रहते हैं कि तीन हजार से ज़्यादा मंदिरों को तोड़कर मुगलों ने उसकी जगह मस्जिद बनाई हुई है। और अयोध्या का मामला देख लीजिए आप लोग, चाहे बनारस का मामला देख लीजिए आप लोग, फिर चाहे आगरा का मामला देख लीजिए और या फिर आप लोग मथुरा का मामला देख लीजिए। भक्ति आंदोलन के संतों की शिक्षाओं ने मराठा राज्य के उदय में सहयोग दिया और ये संत जाति प्रथा का विरोध करते थे तथा स्थानीय मराठा भाषा में उपदेश देते थे। शिवाजी के गुरु समर्थ गुरु रामदास ने अपनी पुस्तक दासबोध में कर्म दर्शन का उपदेश दिया और शिवाजी के पुत्र संभाजी को मराठों को संगठित करने और तथा महाराष्ट्र धर्म का प्रचार करने के लिए प्रोत्साहित किया। तो शिवाजी के गुरु के बारे में भी याद रखिए रामदास। दक्षिण की तत्कालीन राजनीतिक स्थिति भी मराठों के उत्थान में सहायक हुई और अहमदनगर राज्य के बिखराव अकबर की मृत्यु के पश्चात दक्षिण में मुगल साम्राज्य के विस्तार की धीमी गति ने मराठों के महत्वाकांक्षी सैन्य अभियानों को प्रोत्साहित किया और अंत में शिवाजी का चरम चमत्कारिक व्यक्तित्व मराठा राज्य के उदय में प्रधान कारण बना। अब बात करते हैं भोंसले का, भोंसले वंश का उदय। शिवाजी भोंसले वंश के थे। किस वंश के थे? भोंसले वंश के थे, जो पूना के हिंगानी बैनी और आप देखेंगे दिलाव गांव के क्षेत्र में निवास करते थे और सोलहवीं शताब्दी में इसके मुख्य मुखिया बालाजी थे और जिसके मालोजी और बिठोजी दो पुत्र थे। शिवाजी के पितामह मालोजी निजाम शाह शाही राज्य के अंतर्गत दौलताबाद के निकट विरोल नामक स्थान पर रहते थे। तो अगर शिवाजी के पितामह की बात करें तो मालोजी थे और वह अहमदनगर के उच्च सामंती लखुजी जाधव राव के प्रभाव से मुर्तजा निजाम शाह की सेवा में प्रविष्ट हुए और मालूजी ने एक प्रभाव प्रभावशाली जमींदार की सहायता से उच्च पद प्राप्त किया और अपने पुत्र शाहजी का विवाह जाधव राव की कन्या से किया। यानी कि कहने का मतलब सीधा सा समझिए आप लोग कि जो शिवाजी महाराज थे, ये आप देखिए कोई इनका पारिवारिक बैकग्राउंड आप सोचिए कि राजा महाराजा नहीं रहा, ये आम जमींदार थे। कई कई लोग, कई विद्वान इतिहासकार कहते हैं कि बहुत निचले तबके से उठकर आए थे। इन्होंने अपना संघर्ष किया अपनी दम पर, एक तरह से इन्होंने जो पाया अपनी दम पर पाया। कई लोग कहते हैं ना, आप लोग अभी भी राजनीति में देखते हैं, कई लोगों को अपनी विरासत में राजनीति मिल जाती है, कई लोग नीचे से उठकर अपना संघर्ष करते हुए उच्च पद पर पहुंचते हैं। तो वो आप देखिए कि बेहतर जानते भी हैं, जमीन से उठने वाला नेता हमेशा या शासक हमेशा जमीन की कीमत जानता है, उनकी समस्याओं को जानता है लोगों की।
जिन लोगों ने उसे उठाया, जिन लोगों ने साथ दिया। और आप देखेंगे कि जहांगीर ने जब अहमदनगर के विरुद्ध सेना भेजी तो जाधव राव जाधव राव बादशाह की सेवा में चला गया और किंतु कुछ समय पश्चात जाधव राव भूतपूर्व स्वामी की सेवा में चला आया और जहां उसकी हत्या कर दी गई। और इससे शाहजी खिन्न होकर शाहजहां की सेवा में चला गया और जो उस समय दक्षिण में खाने जहां लोधी के विरुद्ध युद्धरत था। और मुगल बादशाह ने शाहजी को पाँच हजार का मनसब तथा दो लाख रुपए का पुरस्कार प्रदान कर सम्मानित किया और उसे कुछ जिलों की जागीर भी प्रदान की जो निजाम शाह के संरक्षक में मलिक अंबर के अधीन थी। किंतु जब मलिक अंबर के पुत्र फतेह खान ने शाहजहां की अधीनता स्वीकार कर ली तो बादशाह ने उसके पिता की जागीरें उसे वापस कर दी। और इससे क्रूर होकर मराठा प्रमुख ने विद्रोही प्रवृत्ति अपनाकर बीजापुर के आदिल शाह का पक्ष ग्रहण कर दौलताबाद पर आक्रमण कर दिया और शाहजी की पराजय हुई, परंतु आदिल शाह ने उसे पूना और सोपा की जागीरें सौंप दी। अब बात आती है शिवाजी से, और शिवाजी से क्वेश्चंस जरूर पूछे जाते हैं। शिवाजी का जन्म पूना के उत्तर में जुन्नार के समीप शिवनेर के दुर्ग में 1627 में होता है। कब होता है? 1627 में होता है। इनके पिता का नाम शाहजी भोसले और माता का नाम जीजाबाई था। शिवाजी स्वयं को कुलीन कहने में गर्व का अनुभव करते थे क्योंकि वह अपने पिता को उदयपुर के राजपूत राजाओं के कुल सिसोदिया से और माता को देवगिरी के यादव कुल से संबंधित मानते थे। शिवाजी के व्यक्तित्व पर सर्वाधिक प्रभाव उनकी माता जीजाबाई और संरक्षक शिक्षक दादा कोंडदेव का पड़ा और आध्यात्मिक क्षेत्र में शिवाजी के आचरण का समर्थ गुरु रामदास का काफी प्रभाव पड़ा। शिवाजी ने हिंदू पद पादशाही अंगीकार किया और ब्राह्मणों की रक्षा का व्रत लिया और हिंदू धर्म धर्मोद्धारक की उपाधि धारण की। क्या उपाधि? हिंदू धर्मोद्धारक की उपाधि धारण की। शिवाजी ने सर्वप्रथम 1643 में बीजापुर के सिंहगढ़ के किले पर अधिकार किया। उसके बाद आप देखेंगे 1646 में उन्होंने तोरण पर अधिकार किया और 1656 तक शिवाजी ने चाकन, पुरंदर, बारामती, सूपा, तिकोना, लोहेगढ़ आदि विभिन्न किलों पर अधिकार कर लिया। 1656 में चंद्रराव मोरे ने शिवाजी से जावली का किला छीन लिया और सोलह में शाहजहां के काल में शिवाजी का मुगलों से सर्वप्रथम संघर्ष हुआ। सबसे पहले अगर मुगलों के बीच और शिवाजी के बाद संघर्ष की बात करें तो इस शाहजहां के समय में हुआ था अठारह सौ सोलह सौ सत्तावन में। और इस समय शिवाजी ने जुन्नार पर धावा, आप देखेंगे धावा बोलकर लूटपाट की और तथा कोंकण के क्षेत्र को जीत लिया। शिवाजी की विस्तारवादी नीति से संसकित होकर बीजापुर के शासक ने शिवाजी की शक्ति को दबाने, उन्हें कैद करने के लिए सोलह सौ उनसठ में अपने योग्य सरदार अफजल खां के नेतृत्व में एक सैन्य टुकड़ी भेजी और शिवाजी ने अफजल खां की हत्या कर दी और 1660 में मुगल शासक औरंगजेब ने शाइस्ता खां को शाइस्ता खां को शिवाजी को समाप्त करने के लिए दक्षिण का गवर्नर नियुक्त किया। शाइस्ता खां ने बीजापुर राज्य से मिलकर शिवाजी को समाप्त करने की योजना बनाई और सोलह में शिवाजी ने रात्रि में चुपके से पूना में प्रवेश कर शाइस्ता खां के महल पर आक्रमण कर दिया और शाइस्ता खां घबरा कर भाग गया, जिससे मुगल सेना को काफी क्षति हुई, यानी कि नुकसान हुआ। किसे? मुगल सेना को। सोलह में शिवाजी ने मुगलों के एक महत्वपूर्ण किले सूरत को लूटा और जहां से उन्हें एक करोड़ की संपत्ति प्राप्त हुई थी। सूरत की लूट के समय शिवाजी ने अंग्रेज एवं डच व्यापारियों को नहीं लूटा और उस समय जॉर्ज ऑक्सडेन सूरत में अंग्रेजी कंपनी का अध्यक्ष था। और औरंगजेब ने शाइस्ता खां के असफल होने पर मिर्जा राजा जयसिंह को दक्षिण भी भेजा था और जयसिंह एक चतुर कूटनीतिज्ञ था। उसने बीजापुर को जीतने के लिए शिवाजी से मैत्री करना आवश्यक समझा, यानी कि मित्रता बनाना आवश्यक समझा। और आप देखेंगे अतः सुंदर किले पुरंदर के किले पर मुगलों की विजय और रायगढ़ की घेराबंदी के बावजूद उसने शिवाजी से पुरंदर की संधि की और पुरंदर की संधि के समय में विदेशी यात्री मनुची पुरंदर के घेरे में था, तो ये भी याद रखिएगा। पुरंदर की संधि की बात करें तो ये 22 जून सोलह सौ पैंसठ की में हुई। चार लाख ऊँट वार्षिक आय वाले तेईस किले मुगलों को प्राप्त हो गए और जबकि रायगढ़ सहित एक लाख वार्षिक वाले बारह किले शिवाजी के पास बचे। शिवाजी का पुत्र संभाजी पांच हजार घोड़सवार सेना के साथ मुगल सेना में शामिल हो गया और शिवाजी ने बीजापुर के विरुद्ध मुगलों का साथ देने का वचन दिया था। जयसिंह के अनुरोध पर, अनुरोध पर शिवाजी और औरंगजेब से मिलने आगरा गए, जहां उन्हें जयपुर भवन में नजरबंद कर लिया गया। और लेकिन शिवाजी अपने पुत्र संभाजी के साथ वहां से भाग निकले और दक्कन के सूबेदार शहजादा मुअज्जम तथा जसवंत सिंह के प्रयासों से सोलह सौ अड़सठ में शिवाजी की मुगलों से पुनः संधि हुई और जिसमें शिवाजी को राजा मान लिया गया। और सोलह सौ सत्तर में मुगलों से मतभेद हो जाने के कारण शिवाजी ने दूसरी बार सूरत को लूटा और चौदह जून सोलह सौ चौहत्तर को शिवाजी ने काशी के प्रसिद्ध विद्वान गंगा भट्ट से अपना राज्याभिषेक रायगढ़ के में करवाया था और छत्रपति की उपाधि धारण की थी। राज्याभिषेक के ग्यारह दिन बाद उनकी माता का देहांत हो गया और अतः निश्चलपुरी आप देखेंगे गोसाई से पुनः अपना राज्याभिषेक इन्होंने करवाया था दोबारा। शिवाजी ने अपना अंतिम महत्वपूर्ण अभियान सोलह सौ कब सोलह सौ सतहत्तर में कर्नाटक के विरुद्ध किया और आप देखेंगे इस अभियान का मुख्य उद्देश्य बीजापुर के आदिल शाही राज्य पर अधिकार करना था। इसके लिए उन्होंने गोलकुंडा के दो ब्राह्मण मंत्रियों मदन्ना और अखन्ना के माध्यम से गोलकुंडा के सुल्तान के साथ गुप्त संधि की और इस अभियान में शिवाजी ने जिंजी, मदुराई, वेल्लूर, कर्नाटक और तमिलनाडु के लगभग सौ किलों को जीता था और जिंजी को उन्होंने अपने दक्षिणी क्षेत्र की राजधानी बनाया। शिवाजी का संघर्ष जंजीरा के अभिनी अभिनी अबिसीनियाई सीदियों से हुआ था और 12 अप्रैल अट्ठा सोलह सौ अस्सी में शिवाजी की डेथ हो जाती है, इनकी मृत्यु हो जाती है। शिवाजी के प्रशासन के बारे में अगर हम लोग बात करें कि शिवाजी का प्रशासन किस तरह का था, तो शिवाजी ऐसा माना जाता है कि अशिक्षित थे, मतलब पढ़े लिखे नहीं थे, किंतु उन्होंने राज्य के लिए कुशल प्रशासक की योजना तैयार की जो उनमें विद्यमान प्रशासनिक गुणों का परिचय देती है। और शिवाजी का राजत्व आदर्श प्राचीन हिंदू सिद्धांतों पर आधारित था। और आप भी जानते हैं कि कई नेता आज के समय में आपको देखने को मिल जाएंगे जो पढ़े लिखे नहीं है, फिर भी आप देखते हैं कि अच्छी शासन व्यवस्था चलाते हैं। कई पढ़े लिखे हैं जो आप देखते हैं कि शासन व्यवस्था के बारे में मालूम ही नहीं रहता है। तो मुझे लगता है कि अनुभव जरूरी रहता है, पढ़ा लिखा ना हो तो चल जाता है। कई पढ़े लिखे लोगों को भी आप लोग बेवकूफ़ जैसी बातें करते हुए देखते होंगे, और बिना पढ़े लिखे लोगों को भी आप लोग देखते हैं समझदारी की बातें करते होंगे हुए देखते होंगे। यदि उनके यदि उनके उनके शासन पद्धति की तुलना मुगल शासन व्यवस्था की से करें तो दोनों में पर्याप्त समता दृष्टिगोचर होती है। और यह व्यतीत होता है कि शिवाजी ने अधिकांश रूप में मुगल शासन व्यवस्था को स्वीकार किया था, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि उन्हीं के समकालीन शासक थे, राजा थे, तो वो तो प्रभाव पड़ेगा ही। राज्य के संपूर्ण अधिकार व शक्तियां राजा के हाथों में केंद्रित थी। राजा समस्त प्रशासन की धुरी तथा उनकी उपाधि छत्रपति थी। शिवाजी के स्वराज अपना राज्य में महाराष्ट्र, कर्नाटक और तमिलनाडु का काफी विस्तृत क्षेत्र सम्मिलित था। शिवाजी ने मराठी को अपनी प्रशासनिक भाषा बनाया था और प्रशासनिक शब्दावली के लिए रघुनाथ पंडित हनुमंती के निरीक्षण में राज व्यवहार कोष तैयार किया गया था। उस शिवाजी के प्रशासन का कार्य आठ प्रमुख व्यक्ति देखते थे, जिन्हें आप लोग अष्टप्रधान कहा जाता है। और एक कई बार पूछ लेता है कि अष्टप्रधान किससे संबंधित है? शिवाजी के शासन से। अष्टप्रधान अष्टप्रधान परिषद की बात करें तो प्रशासन में शिवाजी की सहायता और परामर्श के लिए आठ मंत्रियों की एक परिषद परिषद थी जिसे अष्टप्रधान कहा जाता था। अष्टप्रधान परिषद का प्रत्येक मंत्री अपने विभाग का प्रमुख था। वह शिवाजी द्वारा नियुक्त होने होते थे और अपने कार्यों के लिए शिवाजी के प्रति उत्तरदायी थे और मंत्रियों से परामर्श लेने के लिए शिवाजी बाध्य नहीं थे और इनका पद आनुवंशिक नहीं होता था। तो अब राजा हैं तो राजा आप सलाह दीजिए तो मान लेंगे और नहीं देंगे, नहीं मानना ही होगी तो मना कर देंगे। एक तरह से आप सोचिए कि जब आप लोग स्टूडेंट लाइफ में होते हैं तो आपके पिताजी, आपने देखा होगा कई बार पूछते हैं ऐसा काम कर रहे हैं, अब आप लोग सलाह देंगे कुछ तो मान लेते होंगे अगर उनकी मर्जी होती होगी, नहीं मानना होता होगा तो नहीं मानते होंगे, ज़बरदस्ती थोड़ी कुछ आप कर सकते थे। इसमें सबसे पहले पेशवा देखेंगे। एक मुख्य प्रधान प्रशासन की सभी वर्गों विभागों की देखभाल करता था और राजा की अनुपस्थिति में सर्वो सर्व सर्वे सर्वा होता होता था। सभी सरकारी दस्तावेजों पर राजा के हस्ताक्षर के बाद पेशवा की मुहर और हस्ताक्षर आवश्यक था। अमात मज मजमुआ मजमुआदार ये वित्त एवं राजस्व विभाग की देखभाल करता था। वाक्या वाक्यान्वीस मंत्री राजा के दैनिक कार्यों को लेखबद्ध करता था और उसकी सुरक्षा व्यवस्था की देखभाल भी करता था। गुप्तचरी का कार्य भी इसी के पास था। यह आधुनिक गृह मंत्री के समान था। और आप देखेंगे सुरनवीस सचिव या चिटनिस यह शाही पत्र व्यवहार विभाग का प्रमुख था। परगनों की आय व्यय की देखभाल भी कर, यही करता था। सोमंत दबीर यह विदेश विभाग का प्रमुख था, विदेश विभाग का प्रमुख था। पंडित राव सद्र यह आप देखेंगे यह धार्मिक कार्यों का संपादन करता था तथा राजा की ओर से विद्वानों और ब्राह्मणों धार्मिक संस्थानों को दान देता था। साथ ही प्रजा के नैतिक चरित्रों को भी सुधारने सुधारना भी इसका प्रमुख काम था। फिर आप देखेंगे न्यायाधीश यह न्याय व्यवस्था की देखभाल करता था। सरने सरनोबत ऐसा प्रमुख कार्य सेना का संगठन करना और सैन्य साजो सामान एवं रसद की आपूर्ति करना था। यह राजा की अनुपस्थिति में सेना का संचालन भी करता था। इन सभी को याद रखिएगा किनसे कौन किससे संबंधित है, क्योंकि कई बार क्वेश्चंस पूछ लेता है। सेनापति के अतिरिक्त प्राय सभी मंत्री ब्राह्मण होते थे और सेनाधीश तथा पंडित राव को छोड़कर सभी को अक्सर पढ़ने पर अवसर पड़ने पर युद्ध में भाग लेना पड़ता था और विभागीय दायित्व के निष्पादन के साथ साथ तीन मंत्रियों, पेशवा, सचिव और मंत्री को बड़े प्रांतों का प्रभारी बनाया जाता था। और प्रांतीय प्रशासन की अगर हम लोग बात करें तो शिवाजी का समस्त राज्य अस्थिर था और उनकी उसकी कोई निश्चित सीमाएं नहीं थी, किंतु प्रशासन की सुविधा एवं समुचित संचालन के उद्देश्य से उन्होंने अपने राज्य को चार प्रांतों में विभाजित किया था। प्रांतपति अपने प्रांत के प्रशासन के लिए उत्तरदायी होता था। प्रांतीय प्रशासन केंद्रीय प्रशासन की प्रतिकृति थी और प्रत्येक प्रांत राजस्व के आधार पर महालों जिलों में विभाजित था, जिसका प्रमुख महालदार अथवा तरफदार कहलाता था। जिला मौजों में मौजों में विभक्त और मौजे ग्राम में विभक्त थे। काम विश्वदार दो या तीन गांवों का प्रशासन देखता था। प्रत्येक गांव में पाटिल नाम नामक अधिकारी की नियुक्ति की जाती थी। इस तरह से स्वराज प्रांत, जिला, महाल, मौजा और गांव। शिवाजी के प्रांत देखें तो उत्तरी ये प्रांत हो गया, ये छत होगा प्रांतपति। उत्तरी प्रांत बंबई के उत्तर में सूरत से लेकर पूना तक, मोरो त्रंबक पिंगले यहाँ के प्रांतपति थे। दक्षिण पश्चिम प्रांत ये दक्षिणी कोंकण कोंकण प्रदेश समुद्र तट, अन्ना जी दत्तो यहाँ के प्रांतपति थे। दक्षिण पूर्वी प्रांत सतारा, सांगली, कोल्हापुर, दत्तो जी पंत इसके प्रांतपति थे। दक्षिण प्रांत ये जिंजी और उसके आसपास का क्षेत्र रघुनाथ पंत हनुमंते इसके क्या थे, प्रांतपति थे। न्याय व्यवस्था की बात करें तो आप देखेंगे शिवाजी की न्याय व्यवस्था निष्पक्षता पर आधारित थी, जिसमें शिवाजी स्वयं सर्वोच्च न्यायाधीश थे और शिवाजी को न्यायिक कार्य में पंडित राव और न्यायाधीश सहायता प्रदान करते थे। शिवाजी का न्यायालय हाजिर ए मजलिस के नाम से विख्यात था और सम्राट के न्यायालय के नीचे प्रांतों में सर सूबेदार का न्यायालय था और तथा जिले की न्याय व्यवस्था का सर्वोच्च मामलतदार होता था। और सबसे नीचे आप देखेंगे ग्राम स्तर पर पाटिल के द्वारा न्यायिक निर्णय दिया जाता था। और फिर आप देखेंगे मराठा कानून प्राचीन संस्कृति स्मृति ग्रंथों दाय भाग और मनुस्मृति पर आधारित था। और आज भी आप देखते हैं मनुस्मृति का काफी विरोध होता है। दीवानी मुकदमों का निर्णय पंचायतें करती थी, जो पंच परमेश्वर कहलाती थी। पंचायत से अपील ममलतदार के यहाँ और फिर सर सूबेदार के न्यायालय के पश्चात छत्रपति के न्यायालय में की जाती थी, जो न्याय निर्णय की सर्वोच्च संस्था थी। एक तरह से आपने देखा होगा कि आप लोग निचली अदालतों में जाते हैं, फिर उच्च जिला अदालत में जाते हैं, फिर आपने देखा होगा कि आप लोग हाई कोर्ट जाते हैं, फिर सुप्रीम कोर्ट जाते हैं। तो उस समय भी इसी को आप लोग समझ सकते हैं, ऐसे नाम अलग हो गए, ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। और फिर आप देखेंगे कि क्या देखेंगे, भू राजस्व व्यवस्था की बात कर लें अगर हम लोग शिवाजी के समय की, तो रैयतवाड़ी व्यवस्था। शिवाजी ने मलिक अंबर की भू राजस्व व्यवस्था को आदर्श मानकर उसे कुछ उसमें उसमें उसे कुछ परिवर्तनों के साथ अपने राज्य में क्रियान्वित किया और उसने भू भूमि मापन के लिए रस्सी के स्थान पर काठी, लकड़ी का टुकड़ा का प्रयोग आरंभ किया तथा 20 काठी का एक बीघा निश्चित किया गया और प्रत्येक प्रांत में भूमि मापन किया गया था और आरंभ में उपज का एक तीसरा भाग भू राजस्व के रूप में लिया गया, परंतु कुछ समय पश्चात उस इसे बढ़ाकर दो पांचवा भाग लिया जाने लगा। यह नगद अथवा अनाज दोनों रूप में चुकाया जा सकता था तथा राजस्व की उगाही वार्षिक होती थी। राजस्व विभाग के अधिकारियों की नियुक्ति सीधे केंद्रीय सरकार करती थी, जो मुख्यतः ब्राह्मण होते थे। इनका कर्तव्य भू राजस्व एकत्रित करके उसे पूरे विवरण के साथ राजकीय कोष में जमा कराना था। अनुवांशिक मिरासदार ठेकेदारों को भू राजस्व देने की तत्कालिक व्यवस्था समाप्त कर दी गई और अब राज्य की सभी बकाया धनराशि राजस्व अधिकारी ही वसूल करने लगे थे। और कृषि को प्रोत्साहित करने के लिए राजकोष द्वारा कृषकों को उदारतापूर्वक अग्रिम धनराशि ऋण के रूप में प्रदान की जाती थी ताकि वे बीज, बैल, पुल तथा अन्य कृषि उपकरण खरीद सकें। और भू राजस्व व्यवस्था के अंतर्गत ही चौथ और सरदेशमुखी भी आते थे। ये भी आप देखिए टैक्स थे, टैक्स ही थे जो शिवाजी के आय के प्रमुख साधन थे। चौथ की बात करें तो उन प्रांतों से लिया जाता था जिन्हें मुगलई कहा जाता था। ये प्रांत प्रत्यक्ष मुगल आधिपत्य में थे, किंतु वे मराठा शक्ति के आंतकित होने के आतंकित होने के कारण उनकी लूटपाट से बचने के लिए मराठों को अपने भू राजस्व का एक चौथाई भाग देते थे। तो चौथ के बारे में भी याद रखिए। इसके बदले इन प्रांतों को यद्यपि किसी प्रकार की मराठा सैनिक सहायता का आश्वासन नहीं तो नहीं था, परंतु आप देखेंगे तथापि लूटपाट से मुक्ति अवश्य मिलती थी कि हम लूटेंगे नहीं, आप लोग हमें इतना देते रहिए। सरदेशमुखी एक अन्य प्रकार का कर था जो पड़ोसी राज्यों से वसूल लिया जा वसूल किया जाता था। यह उस प्रदेश की भूमि कर का दसवां भाग था और सरदेशमुखी वसूल करना शिवाजी अपना कानूनी अधिकार मानते थे, क्योंकि वे महाराष्ट्र के पुश्तैनी सरदेशमुख जमींदार थे।
अगर हम लोग शिवाजी के समय की सैन्य व्यवस्था देखें तो शिवाजी का एक महान सैनिक व्यक्तित्व था जिसमें असाधारण संगठनकारी क्षमता थी। उन्होंने मराठा प्रमुख एवं जाति जातियों को अपने राष्ट्र के सामान्य हित के उद्देश्य से एकीकृत करने में सफलता प्राप्त की। उन्होंने यत तत् बिखरे मराठों को एकत्रित कर एक राष्ट्र के निर्माण राष्ट्र के रूप में संगठित किया और दक्षिण में बीजापुर एवं गोलकुंडा के अतिरिक्त एक तृतीय शक्ति मराठा के उत्थान का मार्ग प्रशस्त किया और उनकी सेना में अश्वारोही एवं पदाती दोनों पक्ष थे और जिनमें विभिन्न स्तर के अधिकारी थे। पैदल पैदल सेना के संगठन को पाइक कहा जाता था। पदाती सेना में प्रत्येक नौ सैनिक पर एक नायक होता था और दस नायकों पर एक हवलदार, तीन हवलदार पर एक अमला देखेंगे जुमलादार, दस जुमलादार पर आप देखेंगे एक हजारी और सबसे ऊपर सर सरे नौबत होता था। शाही घुड़ शाही घुड़सवार घुड़सवारों को वर्गीय कहा जाता था, जिसमें आप देखेंगे पच्चीस घुड़सवार रहते थे और इन्हें राज्य की ओर से घोड़े प्रदान किए जाते थे। जिन सैनिकों के पास स्वयं के घोड़े एवं अस्त्र शस्त्र होते थे उन्हें सिलेदार कहा जाता था। महाराष्ट्र में दुर्गों का निर्णायक महत्व होता था और शिवाजी ने प्रत्येक दुर्ग में आयुधों की सम्यक व्यवस्था की और दुर्ग में उत्तरा उत्तरदायित्व पूर्ण योग्य अधिकारियों की नियुक्त को नियुक्त किया। शिवाजी ने अपनी सेना में नौसैनिक नौसैनिक विभाग का विभाग का गठन कर उसकी शक्ति की वृद्धि की और कोंकण क्षेत्र पर अधिकार करने तथा जंजीरा के सीदियों ने अपने समुद्र तट की रक्षा के लिए शिवाजी ने कोलाबा में सैनिक बेड़ा स्थापित किया था। तो ये सैनिक व्यवस्था हो गई। अब हम लोग क्या करते हैं, शिवाजी के उत्तराधिकारी देख लेते हैं कि इनके बाद कौन कौन का उत्तराधिकारी हुआ। तो आप देखेंगे कि शिवाजी के उत्तराधिकारी में संभाजी आते हैं और ये 1880 से नवासी तक रहते हैं। कब तक? 1680 से सोलह तक। शिवाजी के पश्चात संभाजी मराठा छत्रपति बना, परंतु उसके उसमें अपने पिता के समान क्षमताओं और योग्यताओं प्रतिभा का अभाव था। यदि वह चाहता तो दक्षिण में औरंगजेब की व्यवस्थाओं का लाभ उठाकर अपनी शक्ति संचय कर सकता था और अपनी बीजापुर गोलकुंडा की सब सल्तनतों की रक्षा कर सकता था। उसने प्रशासन का समस्त उत्तरदायित्व अपने विश्व विश्वस्त मंत्री कवि कलश को सौंप दिया, जो मराठों द्वारा तिरस्कृत था और संभाजी की अक्षमता का लाभ उठाकर मराठा सैनिक व्यक्तित्व रूप से लूट पाट करने लगे और उनकी उनकी एकता छिन्न भिन्न हो गई। सोलह सौ नवासी में औरंगजेब ने संभाजी की हत्या करवा दी और उसकी राजधानी रायगढ़ पर कब्जा कर लिया और उसके पुत्र साहू और पत्नी ईसुबाई को गिरफ्तार कर रायगढ़ के किले में कैद करवा दिया गया। तो संभाजी की गलतियों के कारण आप देखिए इन्हें अपना राज्य खोना पड़ा। फिर राजा राम, ये सोलह सौ नवासी से सत्रह सौ के बीच रहते हैं। संभाजी की मृत्यु के बाद उसका सौतेला भाई राजा राम मराठा मराठा छत्रपति बना। राजा राम ने अपनी, अपने को साहू का प्रतिनिधित्व माना और उसने मराठा सरकार सरदारों को अपनी सेना रखने और अपने क्षेत्र के में स्वतंत्रतापूर्वक कार्य करने की छूट दी। सोलह सौ नवासी में राजा राम मुगलों के आक्रमण की आशंका से रायगढ़ छोड़कर जिंजी चला गया और सोलह सौ नवासी में से सतारा मराठों की राजधानी बनी और सोलह सौ नवासी में तक मुगलों ने संपूर्ण मराठा क्षेत्र पर अधिकार कर लिया और इसी समय राजा राम के नेतृत्व में मराठे अपने देश की स्वतंत्रता के लिए कटिबद्ध हो गए और यहीं से मराठों का स्वतंत्रता संग्राम आरंभ हुआ और 1707 तक ये चलता रहा। कब तक? 1707 तक चलता रहा। और जब तक साहू को मराठा छत्रपति नहीं स्वीकार कर लिया गया तो राजा रा, लिया गया राजा राम ने मराठा सरदारों को जागीरें प्रदान की, जिसके परिणाम स्वरूप मराठा मराठा सरदारों की स्वायत्त सत्ता का और अंततः मराठा मंडल या राज्य संघ का उदय हुआ। सत्रह सौ में राजा राम की मौत हो जाती है, मृत्यु हो जाती है। फिर आप देखेंगे ताराबाई का समय आता है। किसका? ताराबाई का समय आता है। ये सत्रह सौ सात, सत्रह सौ से सत्रह सौ सात तक राजा राम की का उत्तराधिकारी उसका अवयस्क पुत्र करण था, जिसकी चेचक से मृत्यु हो गई, यानी कि मौत हो गई। ताराबाई ने अपने पुत्र शिवाजी द्वितीय को सिंहासन सीन कर स्वयं उसकी संरक्षिका बन गई। वह मुगलों के विरुद्ध मराठों के बचाव की सतत एवं साहसिक चेष्टाएं करती रही और उसके नेतृत्व में मराठा में नव जीवन का संचार हुआ। उन्होंने दो गुणित द्विगुणित गुणित उत्साह के साथ मुगलों का सामना किया और 1704 में सतारा पर पुनः अधिकार कर लिया। आप देखिए कि महिलाएं उस समय भी कमजोर नहीं थीं, महिलाओं को कमजोर समझा जाता था। और आप देखिए महिलाएं उस समय युद्ध कर रही थी, उस समय आप देखिए अपने अधिकारों की, अपने अपने एक तरह से साम्राज्य के लिए लड़ रही थी, जिस समय आप देखिए घर से बाहर निकलने की इजाज़त नहीं होती थी। यद्यपि मुगल मराठा युद्ध की समाप्ति के लिए संधि वार्ता भी हुई, परंतु वह असफल सिद्ध हुई। 1707 में औरंगजेब की मृत्यु के बाद भी मुगल मराठा संघर्ष संबंध पूर्ववत बने रहे। फिर आप देखेंगे साहू ये 1707 से 1748 तक औरंगजेब की मृत्यु के बाद उसके पुत्र आजम ने साहू को कैद से मुक्त कर दिया और साहू कैद से मुक्त होकर होने के बाद जब सतारा पहुंचा तब ताराबाई ने शिवाजी द्वितीय को छत्रपति घोषित कर दिया था। 1707 में साहू जी और ताराबाई के मध्य खेड़ा का युद्ध हुआ। कौन सा? खेड़ा का युद्ध। ये 1707 में साहू जी और ताराबाई में आपस में हो रहा है, जिसमें साहू जी बालाजी जिसमें साहूजी बालाजी विश्वनाथ बालाजी विश्वनाथ की मदद से विजयी होते हैं, यानी कि जीतते हैं। और 1708 में साहू ने सतारा पर अधिकार कर लिया और इसी के साथ मराठा राज्य दो भागों में विभक्त हो गया। सतारा में साहू और कोल्हापुर में शिवाजी द्वितीय प्रमुख बने। साहू ने 1713 में बालाजी विश्वनाथ को पेशवा बना दिया और पेशवा के पद पर बालाजी विश्वनाथ की नियुक्ति के साथ ही यह पद शक्तिशाली हो गया। बालाजी उसके उत्तराधिकारी राज्य के वास्तविक शासक हो गए और इसके बाद छत्रपति नाम मात्र का ही शासक होकर रह गया। पेशवाओं के अंतर्गत अगर मराठाओं को देखें आप लोग तो पेशवा मराठा के ब्राह्मण प्रधानमंत्री थे और जिनका उदय मराठा सेना के नियंत्रक सेना करते के रूप में हुआ और तथा बाद में वह मराठा साम्राज्य के वास्तविक शासक बन गए। पेशवाओं ने सत्रह सौ उनचास से अठारह सौ अठारह तक मध्य भारत पर शासन किया। अन्य मराठा राज्यों के विदेशिक विदेशिक संबंध भी पेशवाओं द्वारा निर्धारित किए जाते थे। शिवाजी के बाद कोई भी मराठा शासक अपनी दक्षता साबित नहीं कर सका और तब शिवाजी के बाद मराठा शक्ति पूरी तरह से पेशवाओं के द्वारा नियंत्रित हो गई और पेशवा मराठा सलाहकार परिषद अष्टप्रधान के सबसे प्रमुख मंत्री होते थे, जिनका स्थान छत्रपति के बाद आता था। पेशवा का पद आरंभ से वंशानुगत नहीं था, परंतु पेशवा सत्ता के वास्तविक संस्थापक बालाजी विश्वनाथ ने इस पद को वंशानुगत बना दिया। और पेशवाओं के शासनकाल में मराठा शक्ति का विस्तार उत्तर से दक्षिण तक हुआ। औरंगजेब की मृत्यु के पश्चात उत्तराधिकारी के युद्ध के कारण मुगल शक्ति क्षीण कमजोर हो गई, जिसका लाभ पेशवाओं के अधीन मराठों ने उठाया। और साहू ने अत्यंत कठिन परिस्थितियों में मराठा राजगद्दी प्राप्त की थी और ताराबाई ने से उसका लगातार विरोध चलता चल रहा था और लंबे संघर्ष से मराठा राज्य की आंतरिक स्थिति अत्यंत दुर्बल यानी कि कमजोर हो गई थी तथा मराठा सरदार व्यक्तिगत हित साधने में लग गए थे। और ऐसी परिस्थिति में मराठा छत्रपति के पद को मुगल सम्राट ने वैधानिक मान्यता दिलवाना तथा राज्य की आंतरिक स्थिति को सुदृढ़ यानी कि शक्तिशाली करना ज्यादा आवश्यक था। और साहू को इन कार्यों में अपने तीन योग्य पेशवाओं बालाजी विश्वनाथ, बाजीराव प्रथम, बालाजी बाजीराव का अमूल योगदान मिला इन्हें। इन पेशवाओं ने न सिर्फ मराठा राज्य की आंतरिक स्थिति सुदृढ़ की बल्कि मराठों को राजनीतिक भारतीय राजनीति की प्रमुख शक्ति के रूप में सामने लाए लाकर खड़ा कर दिया। साहू शिवाजी के पश्चात मराठों का सबसे योग्य शासक सिद्ध हुआ और उसने योग्य व्यक्तियों की तलाश करने में, उनमें विश्वास रखने और उनसे विश्वास प्राप्त करने की भी क्षमता थी। इसी कारण उसने बालाजी विश्वनाथ, उसके पश्चात उसके पुत्र बाजीराव और तदुपरांत उसके पुत्र बालाजी बाजीराव को पेशवा बनाया और इन्होंने भी वफादारी निभाई। साहू अपने अपने पेशवाओं की क्षमता को जानता था और सभी पेशवा योग्य और साहू के प्रति वफादार सिद्ध हुए और इस कारण साहू ने शासन के संपूर्ण अधिकार पेशवाओं को सौंप दिए और पेशवाओं को स्वतंत्र अधिकार देने से एक तरफ जहां पेशवाओं की शक्ति और सम्मान में वृद्धि हुई, वहीं दूसरी तरफ मराठा छत्रपति के शासन में स्थान नगण्य हो गया। साहू की मृत्यु के पश्चात आप देखेंगे पेशवा अन्य मराठा छत्रपतियों के समक्ष वह सम्मान प्रदर्शित नहीं कर सके जो उन्होंने साहू के समक्ष प्रदर्शित किया था। और पेशवाओं के उत्थान ने अन्य मराठा सरदारों की महत्वाकांक्षाओं को भी बल प्रदान किया और जिसके कारण मराठा राज्य एक संघ राज्य में परिवर्तित हो गया और उसकी एकता नष्ट हो गई और यह मराठा मराठों के पतन का प्रमुख कारण भी बनी। क्या बनी? कारण भी बनी। फिर आप देखेंगे बालाजी अगर विश्वनाथ की बात करें तो तेरह सौ, सत्रह सौ तेरह से सत्रह सौ बीस तक ये रहे। और पेशवा बालाजी विश्वनाथ कोंकण स्थित श्रीवर्धन नामक स्थान के चितपावन ब्राह्मण परिवार में पैदा हुए थे। वह राजस्व तथा सैन्य दोनों ही विषयों पर बड़ा अच्छा ज्ञान रखते थे। और बालाजी विश्वनाथ को मराठा साम्राज्य का द्वितीय संस्थापक भी माना जाता है। किसे? बालाजी विश्वनाथ को। अपने आप उसने अपना जीवन एक छोटे राजस्व अधिकारी के रूप में प्रारंभ किया था और बालाजी विश्वनाथ 1699 से 1708 ईस्वी के मध्य मराठा सेनापति धनाजी जाधव की सेना में और साहू के महाराष्ट्र में प्रवेश करने के अवसर पर दौलताबाद का सर सूबेदार थे। और साहू ने सत्रह सौ आठ में, सत्रह सौ आठ में बालाजी विश्वनाथ को सेना करते सेना का व्यवस्थापक का पद प्रदान किया। और विश्वनाथ ने वफादारी से साहू की सेवा और महाराष्ट्र में साहू की स्थिति को शक्तिशाली किया, सुदृढ़ किया। और विश्वनाथ की सेनाओं से सेवाओं से प्रसन्न होकर साहू ने सत्रह सौ तेरह में उसे पेशवा मुख्य प्रधान का पदवी प्रदान कर दिया। सत्रह सौ चौदह में उसने मराठा नौसेनापति कान्होजी आग्रे को साहू का मराठा छत्रपति स्वीकार करने के लिए राजी कर लिया और विश्वनाथ ने कौशल और अयोध्या से साहू के विरोधी मठा, मराठा सरदारों को परास्त करने में सफलता पाई। उसने राज्य की आर्थिक स्थिति को सुधारने का असफल प्रयत्न भी किया। और बालाजी विश्वनाथ की सबसे महत्वपूर्ण उपलब्धि मुगलों और मराठों के मध्य एक स्थायी समझौते की व्यवस्था थी, जिसमें दोनों पक्षों के अधिकारों तथा प्रभाव प्रभाव क्षेत्र की विधिवत व्यवस्था की गई। मुगल बादशाह फर्रुखसियर सैयद बंधुओं की शक्ति को नष्ट करने के लिए प्रयत्नशील था और अतः सैयद बंधुओं ने फर्रुखसियर को सिंहासन से हटाने का प्रयत्न आरंभ कर दिया और मुगल सूबेदार सैयद हुसैन अली, जो उस समय दक्षिण भारत में था, साहू से एक संधि का प्रस्ताव किया और 1719 में बालाजी विश्वनाथ ने मुगल से सूबेदार सैयद हुसैन अली से एक संधि की जिसमें निम्न शर्तें थीं। कौन कौन सी शर्तें थीं? साहू को स्वराज क्षेत्र पर राजस्व अधिकार की मान्यता दी गई। मराठों को दक्कन के छह मुगलों सूबों तथा मैसूर, त्रिचन्नापल्ली व तंजौर में चौथ और सरदेशमुखी वसूल करने का अधिकार को मान्यता दी गई। गोंडवाना, बरार, खानदेश, हैदराबाद, कर्नाटक में मराठों द्वारा विजित क्षेत्र पर उनके अधिकार को मान्यता प्रदान की गई।
साहू ने उपयुक्त संधि के प्रति उत्तर में मुगलों को पचास पंद्रह हजार, कितना? पंद्रह हजार घुड़सवार सैनिकों की सहायता देने और मुगल बादशाह को दस लाख रुपए प्रतिवर्ष देना स्वीकार किया। यह संधि विश्वनाथ की एक बड़ी सफलता थी और इससे अप्रत्यक्ष मराठे दक्षिण भारत के संप्रभु शासक बन गए और व्यय तथा चौथ एवं सरदेशमुखी वसूलने के अधिकार के माध्यम से उन्हें अपने राज्य की का को विस्तृत करने का यानी कि विस्तार करने का अवसर मिला। रिचर्ड टेम्पल टेम्पल ने टेम्पल ने इस संधि को मराठों का मैग्ना कार्टा का और 1720 में बालाजी विश्वनाथ की मौत हो जाती है। फिर आप देखेंगे बाजीराव प्रथम आता है, ये 1720 से 1740 तक रहता है। बालाजी विश्वनाथ की मृत्यु के पश्चात साहू ने उसके 20 वर्षीय पुत्र बाजीराव प्रथम को पेशवा का पद प्रदान किया और इस प्रकार पेशवा का पद वंशानुगत हो गया, बाप के बाद बेटा, परिवार बाद, ठीक है। बाजीराव प्रथम एक योग्य कूटनीतिक और सफल सेनापति सिद्ध हुआ। अपने प्रयत्नों से उसने मराठों को भारत की प्रथम श्रेणी, क्या भारत की प्रथम श्रेणी की प्रथम श्रेणी की शक्तियों में स्थान दिला दिया। और बाजीराव प्रथम जब पेशवा बना तो उसके समक्ष अनेक कठिनाइयां विद्यमान थी। सेनापति त्र्यंबक राव ने पेशवा का पेशवा का विरोध कर किया और कोल्हापुर के संभाजी द्वितीय ने साहूजी के अधिकारों के विरुद्ध में अपने अधिकारों का दावा किया और निजाम उल मुल्क ने दक्षिण भारत में मराठा शक्ति को चुनौती दी तथा कोंकण प्रदेश में सीढ़ी सीदियों और पुर्तगालियों ने मराठों पर को चुनौती दी। फिर आप देखेंगे बाजीराव प्रथम ने 1778 में, माफ करिए 1728 में सूकरखेड़ा के युद्ध में और 1738 में भोपाल के युद्ध में निजाम उल मुल्क को पूरी तरह से परास्त करके यानी कि हरा के करके क्रमशः मुंगी सेवगांव और दुरई सराय की संधि करने के लिए व्यवस्थ किया। और निजाम ने संपूर्ण मालवा का प्रवेश और नर्मदा से चंबल तक की पूरी सत्ता मराठों को सौंप दी थी। और 1731 में डभोई के युद्ध में त्र्यंबक राव राव को पराजित कर बाजी बाजीराव प्रथम ने सारे मराठा प्रतिद्वंदियों का अंत कर दिया। और इसी प्रकार बाजीराव प्रथम ने 1730 में वारणा नदी के तट पर संभाजी द्वितीय को पराजित कर दिया और 1731 में वारणा की संधि के तहत संभाजी ने साहूजी की अधीनता स्वीकार कर ली और 1733 में एक विस्तृत अभियान के द्वारा सीदियों को पूरी तरह से पराजित कर दिया और सत्रह सौ उनतालीस में पुर्तगालियों से सालसेट और बेसिन छीन लिया इन्होंने। बाजीराव प्रथम का प्रमुख लक्ष्य उत्तर भारत की ओर मराठा शक्ति का विस्तार करना था। बाजीराव प्रथम मुगल साम्राज्य के तीव्र पतन का लाभ उठाना चाहता था और उसने कहा कि हमें इस जर्जर वृक्ष मुगल साम्राज्य के तने का तने पर प्रहार करना चाहिए, शाखाएं तो स्वयं ही गिर पड़ेंगी। और बाजीराव प्रथम ने अपनी समक्ष हिंदू पातशाही का आदर्श रखा और इस, उसे लड़ाकू पेशवा के रूप में स्मरण किया और मुगल साम्राज्य की पतनोन्मुख अवस्था में राजनीतिक शून्यता प्राप्त हो गई। और बाजीराव प्रथम ने इस कार्य की पूर्ति करने का प्रयत्न किया और उसकी व्यवहारिक युद्ध बुद्धि और महान आदर्श का प्रमाण है। 1740 में बाजीराव की मृत्यु तक मराठे भारत की सर्वश्रेष्ठ शक्ति का स्थान प्राप्त कर चुके थे।
फिर आप देखेंगे बालाजी बालाजी बाजीराव 1740 से 1761। बाजीराव बाजीराव प्रथम की मृत्यु के पश्चात साहू ने बाजीराव के पुत्र बालाजी बाजीराव को पेशवा नियुक्त कर दिया और बालाजी बाजीराव ने नाना साहब के नाम से युद्ध प्रसिद्ध से प्रसिद्ध था। यह अपने पिता के समान योग्य सैनिक और सेनापति ना था, परंतु व्यवहार कुशल अवश्य था इसका। और बालाजी बाजीराव अपने पूरे पेशवा काल में अपने चचेरे भाई सदाशिव राव भाऊ के परामर्श और मार्ग निर्देशन पर निर्भर रहा। इसके काल में मराठा राज्य का सर्वाधिक प्रसार हुआ और बालाजी ने मराठा अर्थ एवं शासन व्यवस्था में कुछ मात्रा में सुधार किया, परंतु उसकी मुख्यतः दुर्बलता मराठा सरदारों में एकता और उन्हें अपने अधीन बनाए रखने में असफल असफल रहना रहना थी और वह रघुजी भोंसले की महत्वाकांक्षाओं पर अंकुश न लगा सका। उसने गायकवाड़ को असंतुष्ट कर दिया, वह सिंधिया और होलकर की पारस्परिक प्रतिस्पर्धा को ना रोक सका। और बालाजी के काल में आप देखेंगे सत्रह सौ बावन ईस्वी तक मराठा अपनी शक्ति की चरम सीमा पर पहुंच गए और मुगल बादशाह मराठों के हाथ की कठपुतली बन गया और भारत के अधिकांश भू क्षेत्र पर उनका अधिकार हो गया और बचे हुए क्षेत्रों से उन्होंने चौथ और सरदेशमुखी वसूल किया। साम्राज्य की आधारशिला केवल सैनिक बल पर आधारित नहीं होती, अपितु उसने के लिए दृढ़ और निष्पक्ष शासन व्यवस्था करना भी आवश्यक होता है। परंतु मराठी अपने बड़े हुए उत्तरदायित्व को संभालने में असमर्थ सिद्ध हुए। और आप सभी जानते हैं जिसका उद्भव है उसका पतन भी निश्चित है, और यानी कि जन्म है तो मरना क्लियर है। बालाजी के समय में मराठों ने राजस्थान के राजपूत राज्यों के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप कर किया और राजपूत राज्य का इस, इस समय दुर्बल अवस्था में थे और तथा मराठों द्वारा अनुचित लाभ प्राप्त करने के प्रयत्नों से राजपूत मराठा संबंधों में विमनस पैदा हो गया, यानी कि खट लड़ाई विरोध हो गया शुरू। और इसी प्रकार मराठों ने मुगल बादशाह का पक्ष लेकर जाट राजा सूरजमल से अपने संबंध खराब कर लिए। और 1741 में बालाजी ने रघुजी भोंसले के विरुद्ध अली अलीवर्दी खां की सहायता की, जिसके बदले में अलीवर्दी खां ने पेशवा को बंगाल और बिहार पर चौथ की वसूली तथा सेना के व्यय के 22 लाख रुपए देने की सहमत हुआ। साहूजी की मृत्यु के पश्चात 1750 में मराठा छत्रपति राजाराम और पेशवा के मध्य संघोला की संधि हुई। ये भी याद रखिएगा, किसके? मराठा छत्रपति राजा और पेशवा के मध्य हुआ था संगोला की संधि। इस संधि के द्वारा पूना स्थित पेशवा मराठा संगठन का वास्तविक नेता बन गया और छत्रपति नामत का राजा रह गया। और सत्रह सौ बावन में हैदराबाद के निजाम ने भलकी की संधि द्वारा वराड का आधा भाग मराठों को दे दिया। सत्रह सौ बावन में एक संधि के द्वारा मुगल बादशाह ने मराठों को संपूर्ण भारत में चौथ वसूल करने का अधिकार दिया। मराठों ने इसके एवज में अवसर पड़ने पर मुगल बादशाह की सहायता का वचन दिया। फिर आप देखेंगे सत्रह सौ चौवन में रघुनाथ राव के नेतृत्व में नेतृत्व में मराठों ने मुगल बादशाह अहमद शाह को सिंहासन से हटाकर आलमगीर द्वितीय को सिंहासन रूढ़ किया और सत्रह में मराठों ने दिल्ली पर आक्रमण कर अहमद शाह अब्दाली के प्रतिनिधि नजीद नजीब उद दौला को मीर बख्शी के पद से हटा दिया और मार्च सत्रह में रघुनाथ राव ने अब्दाली के पुत्र राजकुमार तैमूर को पंजाब से निकाल दिया और अहमद शाह अब्दाली ने मराठों की इस चुनौती को स्वीकार किया और सत्रह सौ इकसठ में पानीपत का तृतीय युद्ध होता है मराठों और आप देखिए कि अहमद शाह अब्दाली के बीच। पानीपत के तृतीय युद्ध की बात करें तो 14 जनवरी सत्रह सौ इकसठ को होता है। इन युद्धों को भी याद रखिए, इनसे कई बार पूछ लेता है। आपको पीछे बता चुका हूँ, पहला पानीपत का युद्ध कब हुआ, किन किन के बीच हुआ, द्वितीय पानीपत का युद्ध कब हुआ, किन किन के बीच हुआ, ये नीचे आप लोगों को लिखना है, आपसे पूछा है। कई आप देख बता सकते हैं, आप लोग गूगल का सहारा ले सकते हैं अगर आपको याद नहीं है तो किताबों का सहारा ले सकते हैं। सत्रह सौ उनसठ में अंत में अहमद शाह ने सिंधु नदी को पार कर पंजाब को जीत लिया। 1760 में सदाशिव राव भाऊ के नेतृत्व में मराठा मराठों ने दिल्ली पर अधिकार कर लिया। 14 जनवरी 1761 को दोनों पक्षों के मध्य पानीपत के मैदान में युद्ध हुआ, जिसमें मराठा सेना का नेतृत्व सदाशिव राव भाऊ के हाथों में था और अवध के नवाब सुजा उद्दौला, रोहेला सरदार हाफिज रहमत खां और सादुल्ला खां ने अब्दाली का समर्थन किया। जाटों, राजपूतों और सिखों ने तटस्थता की नीति अपनाई और मराठा तोपखाने के का नेतृत्व इब्राहिम खां गर्दी कर रहा था। मल्हार राव होलकर बीच युद्ध से ही भाग निकला, जबकि विश्वास राव, सदाशिव भाऊ सदाशिव राव भाऊ और तुकोजी सिंधिया मारे गए इसमें। काशीराज पंडित इस युद्ध का प्रत्यक्षदर्शी था। इस युद्ध में पराजय के अपमान के कारण बालाजी बाजीराव की सत्रह सौ इकसठ में मौत हो गई। कब? सत्रह सौ इकसठ में। फिर आप देखेंगे माधव राव प्रथम आता है, ये सत्रह सौ इकसठ से सत्रह सौ बहत्तर तक रहता है। और इसके समय अगर आप देखें तो आप देखेंगे बालाजी की आकस्मिक मृत्यु के बाद उसका पुत्र माधवराव पेशवा का बना और पानीपत की हार के बाद माधवराव ने मराठों की खोई हुई प्रतिष्ठा को पुनः बहाल करने का प्रयत्न किया, कोशिश की। उसने हैदराबाद के निजाम और मैसूर के हैदर अली को चौथ देने के लिए बाध्य किया और जो कर हुआ करता था। इसने इससे दक्षिण भारत में मराठों के सम्मान को पुनः स्थापित करने में सहायता मिली। और इसी के काल में इसी के काल में मुगल इसी के काल में मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय सत्रह सौ बहत्तर में अंग्रेजों के संरक्षण को छोड़कर इलाहाबाद से दिल्ली आ गया और मराठों का संरक्षण स्वीकार कर लिया। माधव राव का अपने चाचा रघुनाथ राव से मतभेद था और इसी बीच सत्रह सौ बहत्तर में माधव राव की क्षय रोग से मौत हो जाती है। क्या हो जाती? मृत्यु हो जाती है, डेथ हो जाती है। फिर नारायण राव ये सत्रह सौ बहत्तर तिहत्तर में बनता है। माधव राव की मृत्यु के बाद उसका छोटा भाई नारायण राव पेशवा बना और सत्रह सौ तिहत्तर में उसके चाचा रघुनाथ राव ने पेशवा बनने के लिए उसकी हत्या कर दी। और ये राजा पेशवा बनने के लिए एक दूसरे की हत्या करते रहते थे।
माधव नारायण राव ये सत्रह सौ चौहत्तर से सत्रह सौ छियानवे तक। सत्रह सौ तिहत्तर में नारायण राव की हत्या के बाद माधव नारायण राव पेशवा बना। नाना फडणवीस के संरक्षण में एक काउंसिल ऑफ रेजेंसी का गठन किया गया और वास्तविक शासन इसी परिषद के हाथों में था। और माधव नारायण के काल में प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध ये सत्रह सौ पचहत्तर से बयासी होता है और जिसका कारण मराठों के आपसी झगड़े तथा अंग्रेजों की महत्वाकांक्षाएं थी और कंपनी महाराष्ट्र में द्वैध शासन स्थापित करना चाहती थी। और सत्रह सौ पचहत्तर में आप देखेंगे रघुनाथ राव और अंग्रेजों के मध्य सूरत की संधि होती है और प्रारंभ युद्ध सत्रह सौ बयासी में की सालवाई सालवाई की संधि से समाप्त हुआ और अंग्रेजों और मराठों ने एक दूसरे के विजय क्षेत्र लौटा दिए। जब आप सभी जानते हैं कि एक युद्ध होता है तो उसके बाद एक संधि होती है, संधि के बाद ही आप देखते हैं या तो हार हो जाए तब आप देखते हैं कोई युद्ध की समाप्ति होती है या कोई समझौता हो जाए। तो ये जरूर याद रखिएगा, पहले सत्रह सौ पचहत्तर में रघुनाथ राव और अंग्रेजों के मध्य सूरत की संधि हुई थी और सत्रह सौ बयासी में सालवाई की संधि से ये युद्ध खत्म हो गया था। ये भी अंग्रेजों और मराठों के बीच हुई थी। सालवाई की संधि की बात करें तो आप देखेंगे सत्रह सौ बयासी में होती है। माधव नारायण को पेशवा स्वीकार कर लिया गया था। इसमें सालसेट द्वीप और थाना का दुर्ग अंग्रेजों को दे दिया गया था। अंग्रेजों ने राघोबा का पक्ष छोड़कर छोड़ दिया और उसे निर्वाह के लिए तीन एक तीन से एक बटे दो लाख रुपए वार्षिक पेंशन दे दी गई। सिंधिया को यमुना की पश्चिमी की सारी भूमि वापस मिल गई थी। सालवाई की संधि महादजी सिंधिया के प्रयासों से हुई थी। इस संधि के परिणाम स्वरूप अंग्रेज तथा मराठों के मध्य 20 वर्षों तक शांति बनी रही। सत्रह सौ पंचानवे नाना फडणवीस के मनमाने शासन से तंग आकर पेशवा ने आत्महत्या कर ली थी। फिर आप देखेंगे बाजीराव द्वितीय आता है, ये सत्रह सौ छियानवे से अठारह सौ अठारह तक। यह राघोबा का पुत्र था और नाना फडणवीस की मृत्यु के बाद जिन मराठों नेताओं मराठा नेताओं के हाथ में शक्ति रही उनमें पेशवा बाजीराव द्वितीय, दौलत राव सिंधिया और तथा यशवंत राव होलकर प्रमुख थे। अठारह सौ एक में पेशवा ने जस जसवंत जसवंत यशवंत राव होलकर के भाई यानी कि जसवंत राव होलकर के भाई विठोजी की हत्या कर दी। होलकर ने पूना पर आक्रमण कर पेशवा और सिंधिया की सेनाओं को पराजित किया और पूना पर अधिकार कर लिया। उसने अमृतसर अमृत राव के पुत्र विनायक राव को पूना की गद्दी पर बैठा दिया और बाजीराव द्वितीय ने भागकर वसीन में वसीन में शरण ली और अठारह सौ दो में अंग्रेजों ने वसीन की संधि कर ली। अठारह सौ दो में अंग्रेजों से वसीन की संधि हो गई और ये अठारह सौ दो की बात है। पेशवा ने अंग्रेजी संरक्षण स्वीकार कर भारतीय तथा अंग्रेजी पदातियों की सेना को पूना में रखना स्वीकार कर लिया। सूरत नगर कंपनी को दे दिया गया। निजाम ने चौथ का अधिकार छोड़ दिया और अपने विदेशी मामलों मामले कंपनी के अधीन कर दिए, यानी कि अंग्रेजों के समय कंपनी के सामने ये झुक गए।
मराठों के लिए यह संधि अपमान की अपमान के समान थी और भोसले ने अंग्रेजों को चुनौती दी, जबकि गायकवाड़ तथा होलकर इस युद्ध से दूर रहे। भोसले ने विवश होकर 1803 में अंग्रेजों से देवगांव की संधि की और इस संधि के तहत भोसले को कटक और वर्धा नदी के पश्चिम भाग में अंग्रेजों को देना पड़े। और सिंधिया ने 1803 में सुरजी अर्जन अर्जन गांव की संधि से गंगा यमुना के क्षेत्र में कंपनी को दे दिया। अब यानी कि हथियार डालते जा रहे हैं। सुरजी अर्जन गांव की संधि से गंगा तथा यमुना के क्षेत्र कंपनी को दे दिए और अंत में विवश होकर होलकर को अंग्रेजों सर जॉर्ज वालों से राजपुर घाट की संधि करनी पड़ी। हेस्टिंग के पिंडारियों के विरुद्ध अभियान से मराठों के प्रभुत्व को चुनौती मिली और अतएव दोनों दल युद्ध में खींचे आए और पूना पूना के अंग्रेज रेजिमेंट एल फस्टन ने पेशवा पर मराठों के की प्रधानता त्याग देने का दबाव डाला और मजबूर होकर अंग्रेजों से अपने को मुक्त करने के लिए पेशवा ने अंग्रेजों से युद्ध छेड़ दिया और परंतु पराजित हुआ और पूना की संधि ने करनी पड़ी। इस संधि से पेशवा को मराठा संघ की प्रधानता छोड़ देनी पड़ी और नागपुर के भोसले ने 17 मई 1816 को अंग्रेजों से सहायता सहायक मित्रता की संधि पर हस्ताक्षर किए। यहाँ से आप देखेंगे अंग्रेज शक्तिशाली होना शुरू हो गए और सिंधिया ने 1817 में ग्वालियर की संधि और होलकर ने 1818 में अंग्रेजों से मंदसौर की संधि कर ली और बाजीराव द्वितीय को आठ लाख रुपए वार्षिक पेंशन पर कानपुर के समीप बिठूर भेज दिया गया और उसका राज्य ब्रिटिश नियंत्रण में ले लिया गया। अंग्रेजों का शासन होना शुरू हो गया। पेशवाओं के अंतर्गत अगर मराठा प्रशासन को अगर आप देखें, जब पेशवाओं का पेशवा यहाँ थे, पेशवाओं के काल में शिवाजी जैसी व्यवस्थित शासन प्रणाली और केंद्रीकृत प्रशासनिक व्यवस्था का अभाव था, कमी देखी गई। शिवाजी के विपरीत प्रशासन में सामंती व्यवस्था की का स्वरूप परिलक्षित होता है और यह प्रशासन एक ढीला ढाला राज्य संघ था। व्यवहारिक रूप से इस काल में छत्रपति एक कठपुतली बना रहा, जबकि उसके नाम से उस शासन का समस्त कार्य पेशवा देखता रहा। एक तरह से आप देखिए आज के राष्ट्रपति समझ लीजिए आप लोग, आप सभी जानते हैं कि वास्तविक शक्ति प्रधानमंत्री के पास होती है, राष्ट्रपति केवल मुहरा होता है। केंद्रीय प्रशासन की बात करें और आप देखेंगे प्रशासन में पेशवा का सचिवालय जिसे हजूर दफ्तर कहते थे, मराठा प्रशासन का केंद्र था। यह एक विशाल संस्था बन गया और जिसमें अनेक विभाग तथा कार्यालय थे। जिलों की आय तथा व्यय का ब्यौरा जो सरकार को जिलों के वंशानुगत अधिकारी भेजते थे, गांव के अधिकारियों द्वारा भेजा गया विवरण, लोक राजस्व की छूट, चाहे वह सरंजाम, इनाम अथवा कुछ अन्य हो, सरकार तथा ग्राम के अधिकारियों के वेतन तथा भत्ते, सैनिकों की संख्या तथा करों के लेन देन के रजिस्टर जिनमें सभी अनुदानों तथा भुगतानों का ब्यौरा होता था, यहीं रखे जाते थे। और सबसे महत्वपूर्ण विभाग एलवेरी दफ्तर तथा चातली दफ्तर होते थे। इनमें से प्रथम सभी प्रकार के लेखों से संबंध रखता था और पूना में स्थित था। यह शेष सभी विभागों का वर्गीकृत ब्यौरा रखता था और तर्जुमा प्रस्तुत करता था, जो राज्य की वार्षिक आय की कुल प्राप्ति, व्यय तथा बचत का ब्यौरा होता था और एक ऐसी खतौनी तैयार करता था जो व्यय का अनुवर्णिक क्रम सारणी के रूप में वर्णित सारांश होता था।
चालते दफ्तर, चालते दफ्तर सीधे फडणवीस के अधीन होता था और नाना फडणवीस ने हजूर दफ्तर की कार्यप्रणाली में बहुत से सुधार किए, परंतु पेशवा बाजीराव द्वितीय के काल में यह सभी अस्त व्यस्त हो गया। फिर आप देखेंगे प्रांतीय तथा जिला प्रशासन, पेशवाओं के अधीन अधीन तरफ परगना, सरकार तथा सूबा आदि शब्दों का अविवेक रूप से प्रयोग किया जाता था और फिर आप सूबे को प्रांत कहते थे तथा तरफ अथवा परगने को महल महल के महल भी कहते थे। खानदेश, गुजरात तथा कर्नाटक जैसे बड़े बड़े प्रांत सर सूबेदारों के सर सूबेदारों के सूबेदारों के अधीन होते थे। कर्नाटक का सर सूबेदार अपने ममलतदार स्वयं नियुक्त करता था, परंतु खानदेश के सर सूबेदार को केवल अधीक्षण का ही अधिकार था। उसके अधीनस्थ माम, मामलतदार सीधे केंद्रीय दफ्तर को अपना ब्यौरा देते थे। और सर सूबेदार के अधीन आप देखेंगे एक मामलतदार होता था जिस पर मंडल, जिले, सरकार, सूबा इत्यादि का कार्यभार होता था। ममलतदार तथा काम विस्दार दोनों ही जिले में पेशवा के प्रतिनिधि होते थे। वे सभी प्रकार के कार्यों की देखभाल करते थे, जैसा खेती अथवा उद्योग का विकास, दीवानी, फौजदारी न्याय, स्थानीय हिबंदी, नागरिक सेना, पुलिस तथा सामाजिक और आर्थिक धार्मिक झगड़ों की विवेचना इत्यादि। गांव में कर निर्धारण ममलतदार स्थानीय पटेलों के परामर्श से करता था। यदि आवश्यक हो तो ममल ममलतदार कर वसूली के लिए हिबंदी सैनिकों का प्रबंध भी करता था। फिर आप देखेंगे ममलतदार तथा काम विस्दार के वेतन तथा भत्ते भिन्न भिन्न जिलों की महत्ता के अनुसार होते थे। शिवाजी काल शिवाजी के काल में ये अधिकार अधिकार हस्तांतरणीय होते थे, परंतु पेशवाओं के अधीन ये पर्याप्त वंशानुगत हो गए और जिससे रिश्वत तथा भ्रष्टाचार फैल गया। फिर आप देखेंगे देशमुख तथा देशपांडे अन्य जिलाधिकारी थे जो ममल मामलतदार पर एक नियंत्रण के रूप में कार्य करते थे। उनकी पुष्टि के बिना कोई लेखा स्वीकार नहीं किया जाता था। और इसके अतिरिक्त दरखदार जो एक वंशानुगत तथा ममल मामलतदार से स्वतंत्र अधिकारी था, इस पर नियंत्रण के रूप में कार्य करता था। इस प्रकार प्रत्येक जिले में कारकुन भी होता था जो विशेष घटनाओं की सूचना सीधे केंद्र को देता था। ये सभी शासन व्यवस्था की पद्धति थी। इससे छोटे प्रशासकीय भागों महल अथवा तरफ का प्रशासन भी जिला की भांति होता ही था। महल में मुख्य कार्यकर्ता कार्यकर्ता हवलदार होता था और मजू मजूमदार और फडणवीस उसकी सहायता करते थे। स्थानीय अथवा ग्राम प्रशासन की बात करें तो फिर आगे ऐतिहासिक काल से ही भारतीय ग्राम समुदाय स्थानीय प्रशासन की इकाई के रूप में कार्य करते थे। यह स्वतःपूर्ण आप देखेंगे अबुल फजल तथा आत्मनिर्भर ग्राम समुदाय सरकारी अधिकारियों के निरीक्षण में पूर्णतः स्वायत्तता भोगते थे और मुख्य ग्राम अधिकारी पटेल होता था जो कर संबंधी न्यायिक तथा अन्य प्रशासनिक कार्य करता था। वह ग्राम तथा पेशवा के अधिकारियों के बीच एक कड़ी था और पटेल का पद वंशानुगत था तथा इसका क्रय विक्रय किया जाता था, किया जा सकता था और इसका आंशिक हस्तांतरण भी हो सकता था। और उस अवस्था में एक ग्राम ग्राम में एक से अधिक पटेल भी हो सकते थे। पटेल को सरकार से वेतन नहीं मिलता था, वह एकत्रित कर का एक छोटा सा भाग अपने लिए रख लेता था। वह ग्राम समाज का नेता भी होता था तथा उसके अपने ग्राम ग्राम के प्रति कुछ उत्तरदायित्व भी होते थे। पर आप देखेंगे पटेल को भूमि कर कर राजस्व को देना होता था तथा ना देने की व्यवस्था अवस्था में उसे जेल भी डाल दिया जाता था। जेल में राजनीतिक गड़बड़ी के समय ये अपने ग्राम की नेक चलनी की जमानत भी देते थे और उसके नीचे कुलकर्णी होता था जो ग्राम की भूमि का लेखा जोखा लेखा रखता था। पटेल की भांति कुलकर्णी को भी ग्रामवासी कुछ अनुभाग देते थे। कुलकर्णी के नीचे चुगो चुगोले होता था जो पटेल की सहायता करता था, कुलकर्णी तथा कुलकर्णी के लेखे की देखभाल भी करता था। इसके अतिरिक्त ग्राम में बारह बलूटे अथवा शिल्पी होते थे जो ग्राम की विभिन्न सेवाएं करते थे, जिसके बदले उन्हें अन्न मिलता था। कुछ ग्रामों ग्रामों में बारह बलूटों के अतिरिक्त बारह अलूट अलूटे होते थे जो सेवक के रूप में काम करते थे। और नगर प्रशासन, आप देखेंगे मराठों का नागरिक प्रशासन मौर्य प्रशासन से मिलजुल मिलता जुलता था। कोतवाल मौर्य नागरिक नागरिक के बराबर होता था। वह नगर का मुख्य शासक होता था। उसका कर्तव्य महत्वपूर्ण झगड़ों को निपटाना, मूल्यों को नियमित करना और नगर में आने वालों आने जाने वालों का ब्यौरा रखना, राजपथों, मकानों तथा गलियों के झगड़ों आदि को निपटाना तथा सरकार को इन कार्यों का मासिक ब्यौरा भेजना होता था। सबसे महत्वपूर्ण यह था कि कोतवाल नगर का मुख्य दंडाधिकारी तथा पुलिस का मुखिया होता था। क्या होता था? मुखिया होता था। तो ये भी याद रखिएगा आप लोग। फिर आप देखेंगे न्याय प्रणाली देख लीजिए, क्या देख लीजिए, न्याय प्रणाली देख लीजिए। और आप देखेंगे प्राचीन हिंदू स्मृतिकारों का सबसे अधिक प्रभाव मराठा न्याय प्रणाली को में देखने को मिलता है आपको। मराठा कानून प्राचीन संस्कृत स्मृति ग्रंथों, दायभाग तथा मनुस्मृति आदि पर आधारित थे। और न्याय के लिए ग्राम में पटेल, जिले में ममलतदार और सूबे में सर सूबेदार, अंत में सतारा का राजा होता था। नगरों में न्यायाधीश होते थे जो कि शास्त्रों में शास्त्रों में पारंगत होते थे तथा केवल न्याय कार्य ही करते थे। और इस प्रकार मराठा न्याय तथा कार्यपालिका के पार्थक्य से अनभिज्ञ नहीं थे। न्याय का प्रशासन साधारण तथा समय की आवश्यकता के अनुसार था। मुकदमों की कार्यविधि निश्चित नहीं थी।
तथा ना ही कानून संहिताबद्ध था और प्रयत्न इस बात का होता था कि आपस में मित्रतापूर्वक समझौता हो जाए। और छत्रपति तथा पेशवा आधुनिक न्यायाधीशों के स्थान पर प्राचीन कुलपिता की भूमिका निभाते थे। दीवानी मुकदमों का फैसला पंचायतें करती थी, उन्हें प्राय पंच परमेश्वर कहते थे। पंचों को माँ बाप के शब्द से संबोधित करते थे। पंचायत की आज्ञा दोनों पक्षों को स्वीकार करनी पड़ती थी। पंचायत से अपील मामलतदार के यहाँ होती थी। जब तक यह सिद्ध ना हो जाए कि पंचायत ने बेईमानी की है, वहाँ वह प्राय पंचायतों के फैसलों की पुष्टि कर देता था। जब तक इस अब अवस्था में पंचायतों के निर्णय को पेशवा पुनः सुन सकता था। फिर आप देखेंगे फौजदारी मामलों में अधिकारी अधिकारी दीवाने मामले के वाले ही होते थे और प्राय कोड़े लगाए जाते थे। देशद्रोह के मामले में यातनाएं दी जाती थी। डकैती, बद, देशद्रोह इत्यादि में जेल अथवा संपत्ति जब्त करने की सजा दी जाती थी। न्याय का उद्देश्य सुधार था, न कि अपराधी को निराश करना। एक तरह से न्याय व्यवस्था थी। कर व्यवस्था, टैक्स की बात हो रही है। भारत का मुख्य व्यवसाय कृषि ही था और अतः भूमि का आय कर आय का मुख्य साधन था। शिवाजी खेत की वास्तविक उपज का भाग लेना पसंद करते थे, और परंतु पेशवाओं के काल में यह लंबी अवधि के लिए निश्चित कर दिया गया था और यह सिंचाई की सुविधाओं पर निर्भर होता था, परंतु खेती तथा उर्वरता के अनुसार भी भूमि का वर्गीकरण होता था, जो कि निश्चित ही मुगल का मुगल प्रभाव था। कृषक को नई भूमि जोतने की प्रेरणा देने के लिए उस पर कर कम होता था। पेशवा माधवराव ने बंजर तथा पथरीली भूमि को जोतने पर आज्ञा दी कि ऐसी भूमि का आधा भाग इनाम के रूप में किसान को दे दिया जाए तथा शेख शेष आधे भाग आधे पर आने वाले 20 वर्षों तक रियायती दर से कर लिया जाएगा। अगले पाँच वर्षों तक कम कर लिया लगेगा। अकाल तथा सूखा पड़ने पर खेत उजड़ने तथा फसल नष्ट होने पर भूमि कर छोड़ दिया जाता था तथा किसानों को साहूकार के हाथों बचाने के लिए उन्हें तगाई तगाई तकावी ऋण थोड़े सूद पर दिए जाते थे। आप सोचिए कि इस समय की व्यवस्था से हमारी आज की वर्तमान सरकारें को सीख सकती हैं। आप देखिए कि उस समय भी किसानों की बहुत बेहतर व्यवस्थाएं थी। कर लगाने तथा एकत्रित करने की व्यवस्था समस्त देश में एक सी नहीं थी। इस प्रकार मराठा कर व्यवस्था में करदाता को संरक्षण मिलता था, परंतु बाजीराव द्वितीय के काल में यह व्यवस्था नष्ट हो गई तथा कर वसूली का अधिकार नीलामी पर दिया जाने लगा। टैक्स की बात हो रही है आज भी तो आप देखते हैं टैक्स इनडायरेक्ट टैक्स देते हैं, कुछ डायरेक्ट टैक्स देते हैं, लेकिन टैक्स हर कोई देता है, चाहे वो गरीब हो चाहे अमीर। राज्य की आय के अन्य स्रोत देखें तो राज्य की आय के अन्य स्रोत चौथ पच्चीस प्रतिशत, सरदेशमुखी दस परसेंट थी, जो उन प्रदेशों को देनी पड़ती थी जो मराठों की चपेट में आ जाते थे, उन्हें अपने बचाव के लिए ऐसा करना पड़ता था। चौथ की आय का बंटवारा इस प्रकार होता था कि बप्ती अर्थात एक चौथाई भाग राजा के लिए, सहोत्रा अथवा छह प्रतिशत पंच पंत सचिव के लिए और नानगुंडा अथवा तीन प्रतिशत राजा की इच्छा पर निर्भर तथा शेष मोकास अथवा छियासठ प्रतिशत मराठा सरदारों को घुड़ सवार रखने के लिए दिया जाता था। सरदेशमुखी भी इसी प्रकार बांट ली जाती थी। यह प्रदेश सीधा मराठा साम्राज्य में विलय कर लिया जाता था और अंतिम छियासठ परसेंट जागीर के रूप में बांट दिया जाता था। सरकार को कुछ आय वनों, सीमा शुल्क, उत्पादन शुल्क, शुल्क टकसाल से भी होता था। जंगलों से लकड़ी काटने, बांस काटने तथा ईंधन वाली लकड़ी तथा शहद इत्यादि के लिए आज्ञा पत्र भी बेचे जाते थे। इस प्रकार सरकार प्रमाणित सोनारों से निजी टकसाल चलाने की अनुमति के बदले भी धन प्राप्त करती थी। मराठों की सैनिक व्यवस्था की भी देखें तो मराठों का सेना का गठन भी मुगल व्यवस्था पर आधारित था। मराठा सैन्य विनिमय दक्षिण के मुगल राज्यों के अधिनियमों पर आधारित था और उसमें पद्धतियों की अपेक्षा घुड़सवारों पर अधिक बल दिया जाता था। वेतन देना, सैनिकों को नए पद जीतने पर पुरस्कृत करना यानी कि सम्मान देना, पुरस्कार देना, आश्रितों के लिए व्यवस्था इत्यादि में मुगल प्रभाव प्रत्यक्ष रूप से दिखाई पड़ता है। यह प्राचीन हिंदू पद्धति से सिद्धांत तथा व्यवहार में भिन्न था। और आप सोचिए कि उस समय वही मुगल ही थे तो उसका प्रभाव देखने को मिलेगा ही उसके बाद। इसी प्रकार शिवाजी प्रायः महाराष्ट्र से ही सैनिक लेते थे, परंतु पेशवा समस्त भारत से उनकी सेना में सभी जातियों, धर्मों, वर्णों के लोग भी होते थे, जैसे कर्नाटकी, अरबी, इप्सी, तेलंगी, बिदरी, राजपूत, सिख, रोहेले, भारतीय ईसाई, पुर्तगाली के भारतीय प्रवेश से आए सैनवी। अर्थात यह अब ये सेना राष्ट्रीय न रहकर व्यावसायिक बन गई थी और संभवतः यह मराठा शक्ति के प्रसार का अवश्यभावी परिणाम था। शिवाजी सामंत शाही सेना पर निर्भर नहीं थे तथा सेना को सीधे वेतन देना पसंद करते थे। पेशवा लोग सामंत शाही पद्धति पसंद करते थे तथा बहुत सा साम्राज्य जागीरों में बांट दिया था इन्होंने। विदेशियों को पदाती सेना में भर्ती होने के लिए अधिक वेतन का प्रलोभन दिया जाता था और अतएव एक अरब सैनिक को पंद्रह रुपये, हिंदुस्तानी सैनिक को आठ रुपये, मराठा और दक्षिणी सैनिक को केवल छह रुपये मासिक मिलता था महीने का। तोपखाना, मराठों के तोपखाने में मुख्यतः पुर्तगाली अथवा भारतीय ईसाई ही काम करते थे। पेशवाओं ने तोपें तथा गोले बनाने के लिए अपने कारखाने स्थापित करने कर रखे थे। जुन्नार जिले के अंतर्गत अम्बे गांव में एक गोले बनाने का कारखाना सत्रह सौ पैंसठ में लगा और पूना में सत्रह सौ सत्तर में। परंतु बहुधा पेशवा लोग अपनी तोपों तथा गोलों की आवश्यकताओं के लिए अंग्रेजों तथा पुर्तगालियों पर ही निर्भर थे। नौसेना, इस समय नौसेना भी हुआ करती थी। अग्रियों के पास पश्चिमी तट पर एक शक्तिशाली नौसेना थी, परंतु अग्रियों पेशवा के अधीन नहीं थे। पेशवाओं ने भी अपनी नौसेना बनाई, परंतु इसका प्रयोग प्रायः समुद्री डाकुओं को रोकने, आने जाने, जहाजों से जकात प्राप्त करने तथा मराठा बंदरगाहों की रक्षा करने के लिए ही किया जाता था। और विजय के पश्चात आप देखेंगे पुरस्कार भी की भी संभावना होती थी। तो इस तरह से आप देखेंगे कि ये मराठों का समय भी खत्म हो गया। इसे भी पढ़ लीजिएगा अच्छे से आप लोग, एक से दो बार पढ़िए और निकल जाइएगा। चलिए अगली क्लास में हम लोग मध्यकालीन भारत की जो प्रमुख तिथि हैं, डेट हैं, उन पर बात कर लेंगे हम लोग, क्योंकि आप देखते हैं डेट से आपके वनडे एग्जाम में कुछ ज़्यादा ही क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ठीक है, चलिए आप लोग एंजॉय करिए, कुछ सवाल हो तो बताइएगा, उन पर भी बात कर लेंगे।